बिहारी का जन्म सन पंद्रो सो पचनब्य में गवालियर में हुआ था। बिहारी रषिक जीवती पर उनकी रषिकता नागरिक जीवन की रषिकता थी। उनका स्वबा विनोधी और लोकपृता सन सोलव सो तिर्सट में इनका देहावास हुआ। बिहारे की एक ही रचना सस्सा ही उपलब्द है जिन में उनके लगबग 702 संगरित है लोकज्ञान और स्यासज्ञान के साथ ही बिहारे का काविज्ञान भी अच्छा था रीती का उनहें भरपुर ज्यान था उन्होंने अधिक वर्निक विशे सुंगार है इनकी कविता पूर्वी प्रयोग भी मिलते हैं बुद्देलकंड में अधिक दिनों तक रहने के कारण बुद्देलकंड सद्दों का प्रयोग भी सौबाविक हैं बिहारी के दोहे मेरी बवबादा हरो रादा नागर सोई जा तनकी जाई परे शाम हर्त दोध होई इस दोहे मेरी बवबादा हरो रादा नागर सोई जा तनकी जाई परे शाम हर्त दोध होई इस दोहे में रादा जी की वंदना कर रहे हैं इसमें मुक्यतह तीन अर्द निकलता हैं बक्ति, सुरूंगा, रंग, बक्ति सम्बंदी ए चत्तुर रादिका जी, आप मेरे सामसारी कष्टों को दूर करें, जिनके ज्यानमाई शरीर की जलक मात्रा से मन का दुख नश्ट हो जाती हैं अर्दात, हे राधिकाजी आपके प्रभाव से सारे पापनाश्टों हो जाते हैं, तो मेरे भी सारे कश्टों को दूर कर दीजी कोग कोटिक संग्रहों कोवू लाक हजार, सु संपत्ती जसुमत्ति सदर, विपत्ती विद्यारन हार सु संपत्ती जसुमत्ति सदर, विपत्ती विद्यारन हार बिहारी कहते हैं कि कोई भी हो हाजारों, लाकों या खरुणों की संपत्ती संग्रह करें लेकिन मेरी संपत्ती तो वही हैं जो सदा विपत्ती के नाश करने वाले हैं वही हैं यह दुनाद हैं स्री क्रिष्ण हैं मेरा जो प्राण दाता है या अनुरागी चित की गच समुझे नहीं कोई जोम जोम बूडे शाम रंग जोम जोम उजलू होई कभी बिहारी कहते हैं कि स्री क्रिष्ण के प्रेम रंग में रंगे हुई इस मन का व्योहार पड़ा विचित रहें यह जितना जितना शाम रंग में डूपता हैं उतना उतना ही पुद्वल होता चला जाता है स्रीक्रिष्ण के रूप सौंधर्य में बग्त तन्मय हो जाते हैं बसे बुराई जासुतन ताही को सनमान। बलो बलो कही चोड़िये कोटे ग्रह जबदान। बिहारी कहते हैं कि इस समसार में जिस शरीर में बुराई बस्ती हैं लोग विसी का सम्मान करते हैं टीक उसी तरह जैसे कि ग्रहों की पुजा करने में जो अच्चे ग्रह हैं उन्हें तो अच्चे अच्चे करकर चोड़ दिया जाता हैं किन्तु जो बुरे ग्रह हैं उनके नाम पर जापदान और पुजा जरूर होते हैं कागत पर लिकत ना बनत कहत सदेश लजात कहे है सब तेरो ही ओ मेरे ही की बात विहारी इस दोहे में नाइका की विकल वियोगपक्ष का चितरन किया है नाइका अपने प्री को संदेश लिखने में असमर्द है और अपने हुदे के बावों को व्यक्त करने में लज्जा करती है अतव अपने प्री से कहते हैं कि विरह की इस्तिती में तुम्हारा हुदे ही मेरे हुदे की सारी बातें कह देगा क्योंकि मेरी और तुम्हारी स्तिती एक जैसे ही है अंग अंग नग जगमगत दीप शिकासी देख कवी बिहारी केते हैं कि इस सुन्दरी के अंग अंग में रत्न से जटित आबूशन जगमगार है और इसका शरीर दीपक के वज्वल लोग के समान चमकता हुआ गोरा है इसलिए रात के दीपव बुद्ध देने पर भी गर में बड़ा उजाला बना रहता है तैंज्वान